आपल पिक टेक कंपनीज में से एक है ये कंजूमर एलेक्ट्रोनिक्स, कंप्यूटर सौफ़वेर और ओनलाइन सर्विसिस को डिजाइन, ट्वैलप और सेल करने वाली मल्टिनेशनल टेकनोलोजी कंपनी है इस अमेरिकन कंपनी के प्रोडेक्ट्स और सर्विसिस इतने एक्स्क्लूजिव होते हैं कि हार कोई अपनी पहुँच वहां तक बनाने की कुशिश में लगा रहता है फिर चाहे एपल का आइफोन हो, आइपेड हो, मैक, आइपोड, एपल वॉच या फिर एपल टीवी ही क्यो नहो इस टेक जॉइंट का रुदबा बहुत उंचा है एपल का हेड़क्वाटर कैलिफोनिया में है और इंडिया में इसके फोर सेल्स आफिसेज मुंबई, बेंगलूरू, हैदराबाद और गुरूग्राम में है इस कंपणी के फाउंडर स्टीव जॉब्स है, जिन्होंने स्टीफन वॉजनियक के साथ मिलकर एपल कंपणी शुरू की थी एपल कितनी बड़ी और एड़्बांस टिकनोलोजी वाली कंपणी है, इसका अंदाजा तो आपको भी होगा ऐसे में एपल जैसी टेक फर्म में जॉब मिलना आसान तो नहीं हो सकता लेकिन अगर आप अपनी सहे स्किल्स पर काम करें, तो आपको जॉब मिलने के चांसे बहड़ जरूर सकते हैं और आज गुट सपोर्ट के इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं एपल कमपनी में जॉब के लिए अपलाई करते टाइम आपके पास कौन से स्किल्स और डिग्रीज होनी चाहिए और किस तरह की प्रबरेशन आपको एपल में जॉब के लिए तैयार कर सकती हैं इसलिए इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए तुझे लिए दोस्तों शुरू करते हैं और एपल कमपनी में जॉब पाने के प्रोसेस को समझते हैं प्रोफेशनल्स के अलावा स्कूल और कॉलेज स्टुडेंट्स भी एपल में एंट्री लेवल जॉब्स और टेंप्रोरी पॉजिशन्स के लिए अपलाई कर सकते हैं एपल कमपनी में जॉब सर्च करने के लिए आप इसकी वेबसाइट पर विजिट कर सकते हैं और अपना application उस job position के लिए send कर सकते हैं। जिसके लिए आप apply करना चाहते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपके पास Apple ID होना जरूरी है। Apply करने से पहले आपका Apple Jobs के बारे में बहुत कुछ जानना जरूरी है। जैसे की Apple में work करने के लिए आपकी age कम से कम 18 साल होनी चाहिए। भले ही आपके पास experience ना हो, लेकिन आपके पास अपनी job position के according, education and technology background होना चाहिए। Bilingual skills रखने वाले candidates के job chances तो काफी बढ़ भी जाते हैं। अगर आप लोगों कोई new products introduce करना पसंद करते हैं, तो sales position के लिए apply करें। अगर आप problem solving skills रखते हैं, तो technical support position के लिए apply करें। और store को manage करना आपको interesting लगता है, तो leadership position आपके लिए बिलकुल सही रहेगी। experienced computer scientist होने के situation में, आप software development position के लिए suitable रहेंगे। और अगर आप Apple user experience में शामिल होना चाहते हैं, तो design team के लिए apply करें। आपके field और desired job position के बारे में general information के बाद, Apple के particular job field के लिए required degree के बाद करते हैं अब। अपल की finance jobs, जैसे financial analyst और finance manager के लिए apply करने के लिए आपके पास finance या financial economics में degree होनी चाहिए। और अगर आपने finance में MBA किया है, तो इसका benefit आपको जरूर मिलेगा। अपल की education jobs, जैसे instructional project manager और learning and development program manager के लिए apply करते टाइम, आपके पास education या instructional design में degree होने चाहिए। ऐसा होने पर आपको preference मिलेगी एपल की software jobs, जैसे software engineer, iOS application developer, game development solutions engineer और front end engineer के लिए आपके पास computer science में degree होनी चाहिए। और आपको C++, JavaScript, Python और SQL जैसे programming skills की strong knowledge भी होनी चाहिए। Information security jobs के लिए आपके पास computer science के cyber security में degree होनी चाहिए। साथ ही आपको authentication protocols, cryptography and security architecture and compliance की deep knowledge होनी ज़रूरी है। Machine learning and artificial intelligence jobs के लिए आपके पास computer science, computer engineering, physics, statistics जैसे related field में master's या doctoral degree होनी चाहिए। और आपको machine learning algorithms और technologies की deep understanding होना भी ज़रूरी है। इसके लावा C, C++ और Python जैसे languages में solid programming skills भी compulsory है। Data and analytics jobs के लिए applied math, business analytics, business intelligence, computer science, operation research या statistics में degree हो। और इस position से related skills भी होना ज़रूरी है। Business and marketing jobs के लिए MBA के डिगरी ज़रूरी है। आप जानते हैं कि Apple में कौन-कौन से level पर job के लिए apply किया जा सकता है। Internship Apple में job पाने का एक बहुत अच्छा रास्ता internship करना होता है। और young professionals और students को Apple intern की position आसानी से मिल सकती है। लेकिन इसके लिए आपके पास extraordinary skills होना चाहिए। जो आपको भीड से अलग करती हो। Work from home jobs Apple company में home based jobs का option में मिलता है। यानि आप Apple company के लिए work from home भी कर सकते हैं। यह jobs part-time और full-time position पर होती है। इस तरह की job में आप AppleCare, Apple's customer service team के member बनेंगे। और आपका काम होगा phone या chat window पर customers को Apple software, hardware, services और accessories के बारे में advice देना। Store jobs Apple में आप store jobs के लिए भी apply कर सकते हैं। जिसमें three main categories होती हैं। Sales, customer support और leadership opportunities। Apple store jobs के workers भी specialist होते हैं। और अगर आप इस position पर excellent perform करते हैं। तो आप दूसरे segments में जाने का chance भी पासकते हैं। अब है Apple में apply करने का process क्या है। Apple company को passionate और happy employees पसंद है। साथ ही ऐसे candidates जो fake नहों। इस job के लिए आपको अपना resume तैयार करना होगा। जिसमें आपके professional skills और achievements के लावा आपकी personality भी show हो सके। आपको Apple products की deep knowledge भी होने जरूरी है। और Apple की काम करने के तरीके का भी पता होना चाहिए। साथ ही इस resume में ये भी mention होना चाहिए। कि Apple company की ability में आप कितना यकीन रखते हैं। Apple में job पाने का best तरीका reference को बताया गया है। यानि अगर आपका कोई non person Apple में job करता है, तो उसकी reference से आपको job मिलना आसान हो सकता है। लेकिन अगर आपके पास reference नहीं है, और hiring process में लगने वाला time two weeks से four month तक हो सकता है। Interview की first stage recruit के साथ phone interview होता है। इस 30 minute के round में आपके पास great first impression बनाने का chance होता है। इसलिए आपको अपने experiences, knowledge और resume में mention हर detail को short but effective में explain करना आना चाहिए। आपके पास इन सवालों के जवाब भी होने चाहिए कि आप Apple में job क्यों करना चाहते हैं। और आपको क्यों लगता है इस position के लिए आप best option है। अगर आप recruiter को suitable candidate लगे तो आपको video interview face करने के लिए भी prepare रहना होगा। इसका main purpose आपकी technical abilities और problem solving skills का पता लगाना होता है। ये round clear करने के बाद next stage team leader से meeting होता है जो आपकी hard and soft skills को test करता है। और ये भी पता लगाता है कि क्या आप team player है, क्या आप easy going है, क्या आप real professional है। और ये जानना भी Apple की priorities में एक है। कि आप लोगों से कैसे खुलते मिलते हैं, क्योंकि Apple को ऐसे employees चाहिए होते हैं, जो customers की problems को easily handle कर सकें और उन्हें appropriate advice दे सकें। और last stage, panel interview होती है, जिसमें select होने के बाद आपको job मिल जाती है। तो दोस्तों इस वीडियो को देखने के बाद आप ये तो समझ ही गए होंगे, कि Apple जैसी बड़ी tech company किन criteria's पर खरे उतरने वाले candidates को अपने employees की तोर पर चुनती हैं, जिनमें degree और skills दोनों important है। तो दोस्तों Quick Support को उमीद है कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और आपके लिए helpful भी रहेगा। आगे भी ऐसे ही interesting और innovative वीडियो के लिए हमारे चैनल Quick Support को सब्सक्राइब करके बैन आकम को दबा दीजिए ताकि हर नई वीडियो की notification आप तक सबसे पहले पहुंच सके। धन्यवाद।